अस्सलामुअलैकुम and welcome to another video. दोस्तों, FBR ने तमाम टैक्स रिटर्न फाइल करने वालों के लिए अब withholding tax की डिटेल्स अपडेट कर दी है। एंड जब भी आप कोई बैंकिंग Transaction अपने debit card या credit card से इनसाइड या आउटसाइड कंट्री करते हैं या कोई भी दूसरी बैंकिंग Transaction, तो उस पर कट जाने वाला withholding tax अब आपके dashboard में ही शो हो जाया करेगा। आपकी वो तमाम ट्रांजैक्शंस जो आप अपने debit या credit card से आउटसाइड पाकिस्तान किसी प्रोडक्ट या सर्विसेज के लिए पे करते हैं एंड आपको मंथ एंड का वेट करना पड़ता है उसकी तमाम डिटेल्स बैंक स्टेटमेंट में हासिल करने के लिए, बट FBR में ये सब Transaction के सक्सेसफुल होने के 24 आवर्स में ही शो हो जाता है। इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि समटाइम्स क्या होता है कि हम डिफरेंट ट्रांजैक्शंस करते हैं बट उस पर withholding tax deduction का हमें पता ही नहीं होता कि कितना है और कहाँ कहाँ कट हुआ है। तो, तो चलिए पहले मैं आपको उस लॉ के बारे में बताता हूँ जो डिफरेंट debit और credit card की आउटसाइड कंट्री ट्रांजैक्शंस पर withholding tax के तौर पर लगाया जाता है। ये डिस्कस हुआ है इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के सेक्शन 236 वाई में एंड ये लॉ ऐड किया गया था फाइनेंस एक्ट 2022 में। तो इस वक्त ये एप्लीकेबल है एंड इसका जो रेट स्पेसिफाई किया गया है वो है 1% on the gross amount for filer and 2% for non filers. इस डिडक्शन को देखने के लिए आपको IRIS के dashboard के न्यू वर्जन में यहाँ नीचे लेफ्ट साइड पर एंड ओल्ड वर्जन में ऊपर मेन्यू में लास्ट ऑप्शन है मालूमात की, इसको ओपन करें। यहाँ आके आपने इस withholding tax के बॉक्स को ओपन करना है एंड आपकी तमाम ट्रांजैक्शंस, आप चाहे वो इनसाइड कंट्री हैं या आउटसाइड कंट्री हैं, आपके तमाम विदहोल्डिंग डिडक्शंस इंक्लूडिंग debit या credit card से होने वाली ट्रांजैक्शंस का withholding tax भी आपको यहाँ नज़र आ जाएगा। यहाँ पे देखें तो ये टोटल अमाउंट का सेवेंटी या सेवेंटी फाइव हंड्रेड है तो उसका वन परसेंट सेवेंटी फाइव बना, लेकिन यहाँ पे नीचे देखें तो ये एक हज़ार के अगेंस्ट ट्वेंटी कटे हैं जो कि दो परसेंट बनता है एक हज़ार का। इसकी रीज़न यहाँ पे ये है, इसकी वजह यह है कि जिस भाई का अकाउंट मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ ये इनएक्टिव था क्योंकि इन्होंने 2022 की टैक्स रिटर्न को लेट फाइल किया था और बाद में एटीएल सरचार्ज भी पे नहीं किया। इन्होंने अपना एटीएल सरचार्ज पे किया था 19 मई 2023 को, जो कि यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है। और उसके बाद देखें तो जितनी भी ऊपर Transaction आई है इस सब के ऊपर उन्हें सिर्फ एक परसेंट टैक्स डिडक्ट हुआ है। तो दोस्तों ये FBR की तरफ से एक बहुत अच्छी सहूलत है तमाम taxpayers के लिए और इससे आपको फ़ायदा उठाना चाहिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।